Hello my dear students, how are you all? This is SARIKA SAINI and in today's video I have taken some confusing forms of verb. इस वीडियो में हम जो है कुछ confusing forms of verb को डिस्कस करेंगे जिसमें स्टूडेंट्स को जो है कई सारी कंफ्यूजन होती है, या तो जो है उनका मीनिंग सेम होता है या फिर उनकी जो है सेकंड या थर्ड फॉर्म जो है मैच करती हुई होती है, लेकिन फिर भी उनमें कुछ डिफरेंस होता है। सो, आज जो है आपकी इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए जो है I have made this video. So I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। So let us start. So first जो मैंने जो है फॉर्म ऑफ वर्ब का जो पेयर लिया है that is hear and listen. Hear means भी सुनना होता है और listen मीन्स भी सुनना होता है, लेकिन दोनों के मीनिंग में जो है डिफरेंस है। दोनों के मीनिंग में क्या डिफरेंस है? हियर मीन्स क्या होता है, देखिए जब सपोज आप जो है बैठे हुए हैं और बाहर जो है एकदम से जो है कोई शोर होता है और आप जो है उसको सुन नहीं रहे थे, लेकिन फिर भी वो शोर जो है आपके कानों में जो है पड़ जाता है, तो हम जो है तब ये वर्ड यूज करते हैं हियर। उसके बाद जो है listen. Listen क्या है? जब हम खुद की इच्छा से कोई आवाज़ या जो है कोई सॉन्ग या कोई भी जो है शोर या जो है कुछ भी आवाज़ जो है सुन रहे होते हैं तो तब जो है हम listen वर्ड का यूज़ करते हैं। जैसे I was listening to the music, मैं गाना सुन रही थी, मैं जो है म्यूजिक सुन रही थी, या फिर जो है बाहर कोई शोर हुआ और मैं बैठी हुई थी और बाहर के शोर की आवाज़ जो है एकदम से मेरे कानों में पड़ी तो मैं कहूँगी आई हर्ड अ नॉइज, मैंने एक शोर सुना, यानी कि मैं उसे सुनने के लिए बैठी नहीं थी लेकिन बाहर जो शोर हुआ वो एकदम से मेरे कानों में जो है आ गया, यानी कि मुझे सुनाई दे गया। So this is the difference between hear and listen. और listen के साथ जो है हमेशा टू लगाया जाता है, listen टू बोला जाता है। हियर के साथ जो है कोई भी प्रपोजिशन नहीं लगती है। सो hear की जो है फॉर्म्स ऑफ वर्ब क्या है? हियर, हर्ड, हर्ड, हियरिंग। कुछ स्टूडेंट्स इसे जो है हर्ड को हियर्ड भी कहते हैं, ये हियर्ड नहीं है, this is heard. Hear, heard, heard, hearing. Next word है listen, listened, listened, listening. So next जो है, जो मैंने जो है वर्ड्स का ग्रुप लिया है, इसमें जो है तीन जो है वर्ड्स हैं। It is lay, lie, lie. First word को लेते हैं। ले मीन्स होता है अंडे देना। कोई इंसेक्ट जब जो है अंडे देता है या कोई भी एनिमल अंडे देता है तो अंडे देने को जो है कहा जाता है ले। तो इसकी सेकेंड फॉर्म क्या है? Laid, laid, laying. So this is lay, laid, laid, laying. दूसरा जो है ले वर्ड का यूज जो है लिटाना। जब आप जो है किसी को लिटा रहे हैं, किसी बेबी को लिटा रहे हैं या किसी चीज को जो है लिटा कर रख रहे हैं तो भी आप जो है इसको यूज कर सकते हैं। This is lay, laid, laid, laying. Next word जो इसी के जो है पेयर में आता है वो क्या है? लाई। लाई मीन्स होता है झूठ बोलना। तो लाई के लिए जो है क्या होगा next? Lie, lied, lied, lying.
नेक्स्ट है लाई। ये भी देखिए लाई है, दोनों जो है दिखने में सेम है, लेकिन इसका मीनिंग डिफरेंट है। इसका मीनिंग है लेटना। लाइट, ले, लेन, लाइंग। तो इस तरह से देखिए कि वर्ड जो है सेम है, लेकिन सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म जो है बिल्कुल ही डिफरेंट है। सो मीनिंग भी इनका जो है डिफरेंट है। So these are the three forms of verb which are very confusing. Lay means अंडे देना, लाई मीन्स झूठ बोलना, लाई मीन्स लेटना। और इनकी जो सेकंड और थर्ड फॉर्म है वो जो है इस तरह से मैं यहाँ पर मैंने लिखी हुई है। नेक्स्ट है डाई। डाई मीन्स होता है मरना, और एक डाई होता है रंगना, कोई कपड़ा जो है रंग से रंगना। तो दोनों की जो है, दोनों को डाई ही कहा जाता है, लेकिन स्पेलिंग में आप डिफरेंस देख सकते हैं। सो डाई मीन्स मरना, तो इसकी जो है सेकंड और थर्ड फॉर्म क्या होगी? डाइड, डाइड, डाइंग। और कपड़े रंगने वाले जो है वर्ड की यानी कि डाई की जो है सेकंड फॉर्म क्या होगी? डाइड, डाइड और डाइंग। तो इस तरह से आप जो है इन स्पेलिंग्स को समझ लीजिए और इनको लर्न कर लीजिए तो आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। नेक्स्ट वर्ड है, देखिए यहाँ पर मैंने एक और पेयर लिया है जिसमें दो वर्ड हैं, सिट और perch. ज्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं उनको सिट पता होता है कि सिट मीन्स बैठना होता है, लेकिन बैठने के लिए perch वर्ड भी यूज किया जाता है। लेकिन डिफरेंस क्या है, perch मीन्स होता है ऊंची जगह पर बैठना। जैसे कोई बर्ड जो है किसी पेड़ की टहनी पर बैठा हुआ है तो हम ये कहेंगे the bird is perching on the branch, the bird is perching on the tree. इस तरह से हम कह सकते हैं, यानी कि ऊंची जगह पर अगर कोई बैठा हुआ है तो हम perch यूज करेंगे, और बाकी जो है नॉर्मल बैठने के लिए हम सिट वर्ड यूज कर सकते हैं। So there is a difference. आप ये नहीं कह सकते the bird is sitting on the branch, उसके लिए perch ही वर्ड यूज होगा। तो सिट के लिए जो है सेकेंड और थर्ड फॉर्म क्या है, सिट, सैट, सैट, सिटिंग। और perch के लिए क्या है, perch, perched, perched, perching. Next word जो नेक्स्ट पेयर मैंने लिया है that is revenge. Revenge और avenge दोनों ही मिलते जुलते से वर्ड हैं, लेकिन दोनों के मीनिंग में डिफरेंस है। Revenge मीन्स होता है खुद के लिए बदला लेना। जब किसी ने आपके साथ कुछ बुरा किया है और आप उसका बदला लेना चाहते हैं तो आप वर्ड यूज करेंगे revenge. Revenge की सेकेंड फॉर्म है रिवेंज्ड, रिवेंज्ड और रिवेंजिंग। फिर नेक्स्ट वर्ड है avenge. Avenge मीन्स होता है किसी और के लिए बदला लेना, यानी कि किसी ने किसी और के साथ बुरा किया और आप जो है उस पर्सन से उसके लिए बदला ले रहे हैं, तो तब आप वर्ड यूज करेंगे avenge. So avenge, avenged, avenged, avenging. So this is ED.
Next is fall और फेल। देखिए दिखने में जो है बिल्कुल माइनर सा जो है डिफरेंस है, यहाँ पर ए है और यहाँ पर ई है, लेकिन फिर भी जो है डिफरेंस है। fall मीन्स होता है गिरना, कोई जब गिरता है या कोई चीज गिरती है तो हम fall वर्ड यूज करते हैं, fall, fell, fallen, falling. लेकिन जब जो है आप किसी चीज को जो है गिरा रहे हैं, जैसे सपोज आप कोई ट्री काट रहे हैं और उसको गिरा रहे हैं, काट कर गिरा रहे हैं, तब आप ये वर्ड यूज करेंगे fell, fell, felled, felled, felling. Now the next word is hang, hang. ये देखिए दिखने में जो है फर्स्ट फॉर्म सिमिलर है और hang मीन्स जो है एक hang का मीनिंग है लटकाना। जब आप कोई चीज़ जो है लटका देते हैं, जैसे सपोज आपने जो है कोई कोट जो है या कोई कपड़ा जो है कहीं पर जो है लटका दिया या फिर जो है टांग दिया, तो वहां पर हम hang वर्ड यूज करेंगे और उसकी सेकंड फॉर्म क्या यूज करेंगे, hung, hung, hanging. So it is hang, hung, hung, hanging. लेकिन अगर जो है किसी को फांसी पर लटकाया जाता है तब जो है hang की सेकंड और थर्ड फॉर्म चेंज हो जाती है। सो वो क्या हो जाता है, hang, hanged, hanged, hanging. Next है find and found. देखिए find मीन्स होता है पाना या प्राप्त करना। जब आपको कोई चीज़ मिलती है तो आप find वर्ड का यूज़ करते हैं, तो find, found, found, finding हो जाता है। लेकिन found भी एक वर्ड है जो दिखने में जो है find की सेकंड फॉर्म के जैसे है, बिल्कुल सिमिलर, लेकिन इस वाले found का मीनिंग क्या है, नींव रखना। जब आप किसी जो है इंस्टीट्यूशन की या किसी जो है किसी भी जो है चीज़ की जो है नींव रखते हैं, किसी की जो है आपको किसी चीज़ को जो है स्टार्ट करते हैं, किसी इंस्टीट्यूशन को स्टार्ट करते हैं, तो found वर्ड यूज़ किया जाता है। तो उसकी सेकेंड फॉर्म क्या हो जाती है, found, founded, founded, founding. So next है command और commend. Command मीन्स होता है आदेश देना, ऑर्डर देना। सो, और नेक्स्ट वर्ड देखिए commend. Commend मीन्स होता है तारीफ करना या किसी को जो है रेकमेंड करना। सो, यहाँ पर ए और ई का ही डिफरेंस है, लेकिन मीनिंग बिल्कुल चेंज है। So command, commanded, commanded, commanding. और ये नेक्स्ट वर्ड है command, commanded, commanded, commanding. So dear students, these are the forms of verb which I myself found very confusing when I was a student. तो मुझे लगा कि स्टूडेंट्स के लिए जो है ये यूजफुल होंगे। So I made this video. If you like it video and press like button on my video, and if you have not subscribed my channel then please subscribe it and share it with your friends also.